दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर हम एक बार फिर उपस्थित हैं। दोस्तों ये अपकमिंग वैकेंसी है, अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर इसका कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन बहुत जल्दी आ जाएगा क्योंकि ये वैकेंसी रियल है और कई जगह मैंने इसको देखा है। ऑफिशियल वेबसाइट पर बहुत जल्दी हमें इसका पूरा डिटेल से नोटिफिकेशन मिल जाएगा। UP Metro की ये वैकेंसी है दोस्तों, और इसमें आईटीआई की तीन ट्रेड की वैकेंसी आने की पूरी संभावना है। इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स और सिविल, इन तीनों ट्रेड से यदि आप आईटीआई होल्डर है तो ये वैकेंसी आपके लिए एक महत्वपूर्ण मौका हो सकता है। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी यूपीपीसीएल के भी एग्ज़ाम चल होने वाले हैं, तो आपका इसी से, इस UP Metro से रिलेटेड एक तरह से तैयारी है और कंटिन्यू आपका इसी में तैयारी रहेगी। UP Metro का पूरा सिलेबस क्या है इस वीडियो में हम बात करेंगे। किस तरह का एग्ज़ाम पेपर रहता है, कितने क्वेश्चन किस सेक्शन में से आते हैं, सभी डिटेल लास्ट तक आपको बता दी जाएगी। पूरा कंप्लीट वीडियो देखना। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन करूंगा कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी तरह के न्यूज़ नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। इस वीडियो को अपने दोस्तों को आप शेयर ज़रूर करें। चलिए दोस्तों, सबसे पहले तो हम वैकेंसी की डिटेल के बारे में बात कर लेते हैं। कुल मिलाकर के दोस्तों तीन पोस्ट के लिए वैकेंसी आनी है, मतलब तीन पदों के लिए। असिस्टेंट मैनेजर की ऑपरेशन के लिए लिया जाएगा, मेंटेनेंस में नहीं लेंगे, छः पोस्ट आ सकती है। स्टेशन कंट्रोलर या ट्रेन ऑपरेटर यानी एससी या टीओ 186 पोस्ट यहाँ पर आ सकती है। मेंटेनर यानी जो आईटीआई वाले होते हैं दोस्तों, उसमें इलेक्ट्रीशियन की 52, सिविल की 24 और इलेक्ट्रॉनिक्स की 24 सीटें हो सकती हैं। यानी आईटीआई वालों के लिए तीन मेंटेनर पोस्ट की जो आ रही है, ये तीन अलग-अलग आईटीआई ट्रेड वाले इसमें अप्लाई कर पाएंगे, इनके लिए वैकेंसी आ रही है। Most of the student electrician के मिलते हैं, तो बावन पोस्ट आपके लिए है यहाँ पर और अच्छी तैयारी आप कर सकते हैं। बताऊंगा पूरा सिलेबस आपको। और यूपीपीसीएल की यदि आप तैयारी कर रहे हो तो यही तैयारी आपकी UP Metro में कैसे यूटिलाइज हो सकती है, इस पर भी मैं बात करूंगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों यदि मैं पे स्केल की बात करूं तो असिस्टेंट मैनेजर का पे स्केल पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार रुपये का रहेगा। ये सेम वही पे स्केल है जो दिल्ली मेट्रो में दिया जाता है। स्टेशन कंट्रोलर यानी एससी और टीओ की मैं बात करूं तो तैंतीस हज़ार से लेकर सड़सठ हज़ार तीन सौ रुपये तक का पे स्केल मिलेगा। वहीं मेंटेनर के लिए उन्नीस हज़ार पाँच सौ से लेकर उनतालीस हज़ार नौ सौ रुपये का पे स्केल रहेगा। यानी अच्छा खासा वेतन इसे कहा जा सकता है, एक बहुत अच्छी सैलरी आपको मिलती है। बड़ी बात यह है कि प्रोबेशन पीरियड के दौरान भी यहाँ पर आपको पूरी सैलरी मिलती है। राजस्थान की तरह ऐसा नहीं है कि दो वर्ष का आपको प्रोबेशन पीरियड में रखा जाएगा और इस दौरान आपको पूरा वेतन नहीं दिया जाता है, जबकि इस मेट्रो में आपको पूरा वेतन मिलेगा।
जितने भी अलाउंसेज है सभी अलाउंसेज आपको मिलेंगे। डियरनेस अलाउंस हो या हाउस रेंट अलाउंस हो, वो सभी प्रकार के बेनिफिट आपको मिलेंगे, सभी प्रकार की छुट्टियाँ आपको मिलेगी। जो जो एक परमानेंट एम्प्लॉय को मिलती आ रही है वो सभी यहाँ पर मिलेगी। दोस्तों बात करें यदि हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए, तो असिस्टेंट मैनेजर के लिए डिग्री रखी गई है, यानी बीटेक या बीई हो सकता है, इलेक्ट्रिकल से, मैकेनिकल से या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड से हो सकते हो। तो एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी मैं यहाँ पर कहूँगा। मेंटेनर के लिए यदि बात की जाए दोस्तों, तो इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए एनसीवीटी से इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में आईटीआई मांगा गया है। अब देखिए ध्यान से, केवल एनसीवीटी लिखा है तो इसका मतलब ये होता है कि एनसीवीटी वाला ही भर सकता है, लेकिन वो किसी भी स्टेट का हो वो फॉर्म ज़रूर अप्लाई कर सकता है। यानी इसमें ऑल इंडिया से फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, कहीं पर किसी के लिए कोई रुकावट नहीं है, लेकिन आपका आईटीआई एनसीवीटी से होना चाहिए। यदि एससीवीटी आईटीआई से आप हो तो आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाओगे। मेंटेनर सिविल के लिए तो आईटीआई एनसीवीटी सिविल ट्रेड से होना चाहिए। मेंटेनर एस एंड टी जो है तो इसके लिए इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड से आपका आईटीआई होना चाहिए। और यदि मैं बात करूं दोस्तों स्टेशन कंट्रोलर के लिए, तो स्टेशन कंट्रोलर के लिए डिप्लोमा रखा गया है, यानी आईटीआई, डिप्लोमा और डिग्री तीनों के लिए वैकेंसी यहाँ पर आने वाली है। तो mostly student ITI, diploma, degree इस तरह की सभी क्वालिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगी, यानी सभी कैंडिडेट्स के लिए मौका यहाँ पर मिल रहा है। चलिए दोस्तों बात करूँ मैं इंपॉर्टेंट क्रूशियल डेट के बारे में, तो अभी फॉर्म इसके स्टार्ट हुए नहीं है। ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट आपको करना होगा, फॉर्म ऑनलाइन ही भरवाया जाएगा। 10 मार्च से इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे और 2 अप्रैल इसका लास्ट डेट रहेगा, यानी 10 मार्च से 2 अप्रैल। तो 10 मार्च का मतलब है कि जल्द ही, यानी एक या दो दिन में इसका फुल डिटेल एडवर्टीज़मेंट अपने पास आ जाएगा। लेकिन हमें उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि जो सिलेबस है वो हम पहले ही डिस्कशन कर लेंगे दोस्तों। पोस्ट का हमें पता ही है, तो आप तो फॉर्म की तैयारी करें। यदि मैं बात करूं फॉर्म अप्लाई करने की फ़ीस जो है, तो जनरल और ओबीसी कैटेगरी से पाँच सौ नब्बे रुपये लिए जाएंगे, वहीं रिजर्व कैटेगरी से दो सौ छत्तीस रुपये की फ़ीस रखी गई है। अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये स्टेट का मेट्रो है, राज्य सरकार का है, इसलिए ये यूपी से आप बिलोंग करते हैं तो ही एस सी एस टी के आपको छूट मिलेगी। यदि आप राजस्थान, एमपी, बिहार, झारखंड, पंजाब, हरियाणा इन स्टेट से फॉर्म अप्लाई करोगे तो आपको अनरिजर्व कैटेगरी में ही काउंट किया जाएगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से क्यों ना हो, क्योंकि ये सेंटर लेवल का नहीं माना जाता, इसलिए आपको जो स्टेट के लिए दिया जाएगा वो जनरल का ही कोटा रहेगा, यानी लगभग आप छः सौ रुपये की फ़ीस मानकर चलें। अब देखिए दोस्तों, बात करें यदि हम सिलेबस के लिए दोस्तों, तो टेक्निकल के इसमें 75 क्वेश्चन आएंगे, पाँच क्वेश्चन जनरल इंग्लिश के आएंगे, पाँच क्वेश्चन आपके क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, इसको मैथमेटिक्स बोल सकते हो आप, पाँच लॉजिकल एप्टीट्यूड यानी रीजनिंग बोल सकते हो, और दस क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर जनरल अवेयरनेस के आएंगे, यानी पिचहत्तर आपके आईटीआई ट्रेड के हो गए, पाँच क्वेश्चन जनरल इंग्लिश के हो गए, पाँच क्वेश्चन क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी मैथमेटिक्स से रिलेटेड, पाँच क्वेश्चन लॉजिकल एप्टीट्यूड यानी रीजनिंग, मेंटल एबिलिटी, तार्किक क्षमता जिसको आप बोलते हो, उसके आते हैं, और दस question GA general awareness, general knowledge, general science, कुछ भी आप बोल सकते हो, ये रहता है लगभग आप देख रहे हो यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, तो यानी लगभग आप देखेंगे कि आपके पास जो है वो लगभग सौ क्वेश्चन देखने को आपको मिलेंगे। ठीक है, एक सौ बीस मिनट का टाइम रहेगा, यानी दो घंटे का समय मिलता है। और ये एनालिसिस दोस्तों हम प्रीवियस पेपर के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, हो सकता है कि नए पैटर्न में कुछ चेंजेज कर दिए जाएं, तो जब भी नया पैटर्न या चेंजेज हमारे पास होगा तो उसकी अपडेट आपको दे दी जाएगी। रिटर्न एग्जाम होगा और अभी जैसा कि सिनेरियो चल रहा है हम देखते हैं सब जगह सीबीटी हो रहा है, तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ही होगा। रिटर्न एग्जाम होगा, सीबीटी होगा आपका, और सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो इस रिटर्न एग्ज़ाम की मेरिट बेस पर होगी, कोई किसी प्रकार का इंटरव्यू नहीं होगा। तो बस दोस्तों बड़ी डिटेल यही थी। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को आगे फॉरवर्ड ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।